दोस्तों, गणेश चतुर्थी का त्यौहार शुरू हो चुका है। ये त्यौहार पूरे दस दिनों तक चलता है। गणेश जी के इस त्यौहार को मनाने के साथ साथ क्या आप जानते हैं कि भगवान गणेश जी के दस रहस्य क्या हैं? भगवान गणेश के इन रहस्यों का उल्लेख पुराणों में भी मिलता है। तो आज इस वीडियो में हम भगवान गणेश के इन दस रहस्यों के विषय में जानेंगे। इस जानकारी के लिए वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा, जिससे कि आपको सही और सटीक जानकारी प्राप्त हो सके। दोस्तों, पंचांग के अनुसार हर साल गणेश चतुर्थी का पर्व भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को मनाया जाता है, जो कि चतुर्थी तिथि से शुरू होकर पूरे दस दिनों तक मनाया जाता है। इसे गणेश चतुर्थी, गणेश उत्सव या विनायक चतुर्थी भी कहते हैं। यह पर्व वैसे तो पूरे भारतवर्ष में बड़े उल्लास के साथ मनाया जाता है, लेकिन विशेषकर इसकी धूम महाराष्ट्र, गुजरात, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश और कर्नाटक जैसे राज्यों में देखने को मिलती है। इस साल गणेश चतुर्थी की शुरुआत 7 सितंबर 2024 से होगी और इसका समापन अनंत चतुर्दशी के दिन 17 सितंबर को होगा। गणेश चतुर्थी का पर्व भगवान गणेश को समर्पित होता है, जो कि बुद्धि, समृद्धि और सौभाग्य के देवता कहलाते हैं। भगवान गणेश को गजानन, बप्पा, धूमकेतु, एकदंत, वक्रतुंड, सिद्धि, विनायक, गणपति आदि कई नामों से भी जाना जाता है। मान्यता है कि गणेश चतुर्थी के दौरान पूरे दस दिनों तक भगवान कैलाश पर्वत से आकर के धरती पर रहते हैं और भक्तों पर कृपा बरसाते हैं। तो चलिए जानते हैं कि भक्तों पर कृपा बरसाने वाले हमारे गणपति बप्पा के दस रहस्य क्या हैं। गणपति बप्पा के दस रहस्यों में पहला रहस्य है गणेश जी की उत्पत्ति से संबंधित। पुराणों में गणेश जी की उत्पत्ति की विरोधाभास कथाएं मिलती हैं। भाद्रपद शुक्ल की चतुर्थी को दोपहर के समय गणेश जी का जन्म हुआ था। एक कथा के अनुसार शनि की दृष्टि पड़ने से शिशु गणेश जी का सिर जलकर भस्म हो गया था। इस पर दुखी पार्वती ने ब्रह्मा जी से कहा कि जिसका सर सर्वप्रथम मिले उसे ला करके गणेश जी के सिर पर लगा दो। पहला सिर हाथी के बच्चे का मिला और उसे गणेश जी के सर पर लगा दिया गया। दूसरी कथा के अनुसार गणेश जी को द्वार पर बिठाकर पार्वती जी स्नान करने लगी। इतने में भगवान शिव आए और पार्वती जी के भवन में प्रवेश करने लगे। गणेश जी ने जब उन्हें रोका तो क्रोध में आकर शिव जी ने उनका सिर काट दिया। इन गणेश जी की उत्पत्ति पार्वती जी ने अपने शरीर के मैल और चंदन को मिलाकर की थी। जब पार्वती जी ने देखा कि उनके बेटे का सिर कट गया है तो वह क्रोधित हो उठी। उनके क्रोध को शांत करने के लिए भगवान शिव ने एक हाथी के बच्चे का सिर गणेश जी के सिर पर लगा दिया और वो जी उठे। श्री Ganesh ji ka janm भाद्रपद शुक्ल की चतुर्थी तिथि को दोपहर बारह बजे हुआ था। कहते हैं कि माता पार्वती ने पुत्र की प्राप्ति के लिए पुण्यक नामक उपवास रखा था। इसी उपवास के चलते माता पार्वती को श्री गणेश पुत्र के रूप में प्राप्त हुए थे।
शिव महापुराण के अनुसार माता पार्वती को गणेश जी का निर्माण करने का विचार उनकी सखी जया और विजया ने दिया था। उनकी सखियों ने उनसे कहा कि नंदी और सभी गण सिर्फ महादेव जी की ही आराधना में लीन रहते हैं और उन्हीं की आज्ञा का पालन करते हैं, इसलिए आपको भी एक ऐसे गण की रचना करनी चाहिए जो सिर्फ आपकी ही आज्ञा का पालन करे। इस विचार से प्रभावित होकर माता पार्वती ने श्री गणेश जी की रचना अपने शरीर के मैल से करी। दूसरा रहस्य गणेश जी के संबंध में उनकी पत्नी, पुत्र और पुत्री से संबंधित है। गणेश जी की रिद्धि और सिद्धि नाम की दो पत्नियां हैं जो प्रजापति विश्वकर्मा की पुत्रियां हैं। सिद्धि से क्षेम और रिद्धि से लाभ नाम के दो पुत्र हुए, जो परंपरा में इन्हें ही शुभ लाभ कहा जाता है। शास्त्रों में तुष्टि और पुष्टि को गणेश जी की बहुएं कहा गया है। गणेश जी के पोते आमोद और प्रमोद हैं। मान्यता के अनुसार गणेश जी की एक पुत्री भी है जिनका नाम संतोषी है। एक कथा के अनुसार भगवान गणेश जी अपनी बुआ से रक्षा सूत्र बंधवा रहे थे। इसके बाद उपहार का लेन देन देखने के बाद गणेश जी के पुत्रों ने इस रस्म के बारे में पूछा। इस पर गणेश जी ने कहा, यह धागा नहीं, एक सुरक्षा कवच है। ये रक्षा सूत्र आशीर्वाद और भाई बहन के प्रेम का प्रतीक है। यह सुनकर शुभ और लाभ ने कहा कि ऐसा है तो हमें भी एक बहन चाहिए। यह सुनकर भगवान गणेश ने अपनी शक्तियों से एक ज्योति उत्पन्न करी। उनकी दोनों पत्नियों की आत्मशक्ति के साथ उसे सम्मिलित कर दिया। इस ज्योति ने कन्या का रूप धारण कर लिया और गणेश जी की पुत्री का जन्म हुआ, जिसका नाम संतोषी रखा गया। ये पुत्री माता संतोषी के नाम से विख्यात हुई हैं। तीसरा रहस्य जो गणेश जी के विषय में है वो है गणेश जी के यूं तो कार्तिकेय ही एकमात्र भाई हैं, जिन्हें सुब्रमण्यम और मुरुगन भी कहा जाता है। जब देवताओं में प्रथम होने की होड़ हुई तो कार्तिकेय धरती का चक्कर लगाकर जीत गए, लेकिन गणेश जी ने अपने माता-पिता की परिक्रमा करके ये सिद्ध कर दिया कि वे ही प्रथम हैं। कार्तिकेय के अलावा गणेश जी के अन्य भाइयों के नाम सुखेश, जलंधर, अयप्पा और भूमा और उनकी एक बहन भी है। गणेश जी की बहन का नाम अशोक सुंदरी है। कहते हैं कि शिवपुत्र गणेश जी के भाई कार्तिकेय ने विवाह नहीं किया था। चौथा रहस्य श्री गणेश जी के प्रथम पूज्य देवता के रूप में है। सभी धर्मों में गणेश जी किसी न किसी रूप में पूजे जाते हैं या उनका आह्वान किया जाता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार गणेश जी को केतु के रूप में जाना जाता है। गणेश पूजा से बुध और केतु ग्रह का बुरा असर नहीं होता है। प्रत्येक शुभ और मांगलिक कार्य में लाभ और शांति हेतु सबसे पहले गणेश जी की स्तुति और पूजा करी जाती है।
ऐसा करने से किसी भी प्रकार का विघ्न नहीं आता है। शिव महापुराण के अनुसार जब भगवान शिव त्रिपुर का नाश करने जा रहे थे, तब आकाशवाणी हुई कि जब तक आप श्री गणेश का पूजन नहीं करेंगे तब तक तीनों पुरों का संहार आप नहीं कर पाएंगे। तब भगवान शिव ने भद्रकाली को बुलाकर गजानन का पूजन किया और युद्ध में विजय प्राप्त करी। पांचवा रहस्य गणेश जी की महिमा के संबंध में बताया जाता है। दोस्तों, गणपति आदिदेव हैं जिन्होंने हर युग में अलग-अलग अवतार लिए हैं। गणेश जी सतयुग में सिंह, त्रेता युग में मयूर, द्वापर युग में मूषक और काली काल में घोड़े पर सवार बताए जाते हैं। कहते हैं कि द्वापर युग में वे ऋषि पराशर के यहाँ गजमुख नाम से जन्मे थे। उनका वाहन मूषक था जो कि अपने पूर्व जन्म में एक गंधर्व था। इस गंधर्व ने सौभरी ऋषि की पत्नी पर कुदृष्टि डाली थी, जिसके चलते इसको मूसक योनि में रहने का श्राप मिला था। इस मूसक का नाम डिंक है। उनके बारह प्रमुख नाम हैं सुमुख, एकदंत, कपिल, गजकर्ण, लंबोदर, विकट, विघ्न, विनाशक, विनायक, धूम्रकेतु, गणाध्यक्ष, भालचंद्र और गजानन। उनके प्रत्येक नाम के पीछे एक कथा भी है। अब आइए दोस्तों, गणेश जी के छठे रहस्य के बारे में जानते हैं। जिस तरह हनुमान जी को सभी देवताओं ने अपनी अपनी शक्तियां दी, उसी तरह से गणेश जी को भी सभी ने अपनी अपनी शक्तियां प्रदान करी थी। इसके अतिरिक्त गणेश जी के पास अपनी खुद की भी शक्तियां हैं। दोस्तों, सातवां रहस्य गणेश जी के विषय में है कि भगवान श्री गणेश का सर कटने की घटना के पीछे एक प्रमुख किस्सा है। ब्रह्मवैवर्त पुराण के अनुसार एक बार किसी कारणवश भगवान शिव ने क्रोध में आकर सूर्य पर त्रिशूल से प्रहार कर दिया था। इस प्रहार से सूर्यदेव चेतनाहीन हो गए। सूर्यदेव के पिता कश्यप ने जब यह देखा तो उन्होंने क्रोध में आकर शिव जी को श्राप दे दिया कि जिस प्रकार तुम्हारे त्रिशूल से मेरे पुत्र का शरीर नष्ट हुआ है, उसी प्रकार तुम्हारे पुत्र का मस्तक भी कट जाए। इसी श्राप के फलस्वरूप भगवान श्री गणेश के मस्तक कटने की घटना घटित हुई। गणेश जी के विषय में आठवां रहस्य है। ब्रह्मवैवर्त पुराण के अनुसार जब सारे देवी देवता श्री गणेश जी को आशीर्वाद दे रहे थे, तब शनि देव सिर नीचे किए हुए खड़े थे। माता पार्वती के द्वारा पूछने पर शनि देव ने कहा कि मेरे द्वारा देखने पर आपके पुत्र का अहित न हो जाए, इसलिए मैं उन्हें नहीं देख रहा हूँ। लेकिन जब माता पार्वती के कहने पर उन्होंने बालक का मुख देखा तो कुछ समय के बाद ही उनका सर कट गया। गणेश जी का नवा रहस्य उनके शरीर के रंग को लेकर है। शिव पुराण के अनुसार गणेश जी के शरीर का रंग लाल तथा हरा है। इसमें लाल रंग शक्ति और हरा रंग समृद्धि का प्रतीक माना जाता है। इसका आशय यह है कि जहाँ गणेश जी हैं वहाँ पर शक्ति और समृद्धि दोनों का वास होता है। दसवां रहस्य गणेश जी का उनके लेखन को लेकर के है।
गणेश जी को पौराणिक पत्रकार या लेखक भी कहा जा सकता है, क्योंकि उन्होंने ही महाभारत का लेखन किया था। इस ग्रंथ के रचयिता तो वेद व्यास है, परंतु इसे लिखने का दायित्व श्री गणेश जी को दिया गया। इसे लिखने के लिए गणेश जी ने एक शर्त रखी थी कि उनकी लेखनी बीच में रुकनी नहीं चाहिए। इसके लिए वेद व्यास जी ने उनसे कहा था कि वे हर श्लोक को समझने के बाद ही लिखें। इस श्लोक का अर्थ समझने में गणेश जी को थोड़ा समय लग जाता था। उसी दौरान वेद व्यास जी अपने जरूरी कामों को पूरा कर लेते थे। इस प्रकार से बिना रुके हुए गणेश जी ने महाभारत का लेखन कार्य पूरा किया। दोस्तों, गणेश जी का एक रहस्य उनके दांत के पीछे भी है। एक बार परशुराम जब भगवान शिव के दर्शन करने कैलाश पहुंचे तो भगवान अपनी साधना में लीन थे। तब गणेश जी ने परशुराम जी को भगवान शिव से मिलने नहीं दिया। इस बात से क्रोधित होकर परशुराम जी ने अपने फरसे से श्री गणेश जी पर प्रहार कर दिया, जो कि उन्हें शिव जी ने दिया था। गणेश जी उनके फरसे के वार को खाली नहीं होने देना चाहते थे, इसलिए उन्होंने उस फरसे का वार अपने दांत पर झेल लिया। इस वार के कारण ही उनका एक दांत टूट गया। तब से वे एक दंत कहे जाते हैं। दोस्तों, अब आइए हम गणेश जी के पसंद के बारे में जानते हैं। दोस्तों, गणेश जी के प्रिय वस्तु दूर्वा है। उनका प्रिय भोजन बेसन और मोदक के लड्डू इत्यादि हैं। इसके साथ ही फलों में केला उनको पसंद है। शिव महापुराण के अनुसार गणेश जी को दूर्वा जो चढ़ाई जाती है वो जड़ रहित और चार उंगली लंबी होनी, साथ ही तीन गांठों वाली होनी चाहिए। दोस्तों, ये तो थी जानकारी गणेश जी के रहस्यों के बारे में। आप सभी को गणेश चतुर्थी की हार्दिक शुभकामनाएं। जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में गणपति बप्पा मोरिया जरूर लिखिएगा। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।